नदी पुल जो लगभग साठ वर्ष पूर्व बनाया गया था, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में इस पुल की शुरुआत हुई थी, जिसकी मियाद देखी जाए तो पचास वर्ष है। उस आधार पर सरयू नदी पुल की मियाद भी समाप्त हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद पुल को मरम्मत के दम पर खड़ा रखा गया है, जिसके चलते आए दिन पुल में कोई न कोई समस्या पैदा होती जा रही है। इस मार्ग पर हर दिन हजारों वाहनों का आवागमन होता है, साथ ही मरम्मत के दौरान आवागमन भी बुरी तरह प्रभावित हो रहा है। सरयू नदी पुल जो लगभग साठ वर्ष पूर्व बनाया गया था, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में इस पुल की शुरुआत हुई थी, जिसकी मियाद देखी जाए तो पचास वर्ष है। उस आधार पर सरयू नदी पुल की मियाद भी समाप्त हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद पुल को मरम्मत के दम पर खड़ा रखा गया है, जिसके चलते आए दिन पुल में कोई न कोई समस्या पैदा होती जा रही है। इस मार्ग पर हर दिन हजारों वाहनों का आवागमन होता है, साथ ही मरम्मत के दौरान आवागमन भी बुरी तरह प्रभावित हो रहा है, जिसको लेकर एक बार फिर कर्नेलगंज को लखनऊ मार्ग से जोड़ने वाली सरयू नदी पुल पर मरम्मत का कार्य शुरू हो चुका है। पुल में लगे बैरिंग में खराबी के चलते बैरिंग को बदलने का कार्य पी डब्ल्यू डी विभाग के द्वारा शुरू कर दिया गया। सरयू नदी के पुल पर कहीं दरार की सूचना तो कहीं अप्रोच धंसने के चलते कई बार आवागमन बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। साथ ही वाहनों के आवागमन को रोककर मरम्मत के कार्य को पी डब्ल्यू डी विभाग के द्वारा करवाया जाता है। हालांकि देखा जाए तो लगभग साठ वर्ष पूर्व बने इस पुल की मियाद भी कहीं न कहीं समाप्त होती नजर आ रही है, लेकिन उसके बावजूद मरम्मत के दम पर खड़े पुल पर आवागमन होना भी एक बड़ी चुनौती का कार्य है। एक के बाद एक समस्याओं के बाद एक बार फिर सरयू नदी के पुल पर बड़े वाहनों के आवागमन पर रोक लग गई है। बड़ी घटना को दावत देता सरयू पुल जो अपनी आयु पूर्ण कर चुका है, ये हम नहीं बल्कि जिले में बैठे जिम्मेदार अधिकारी का भी कहना है। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि डिजिटल इंडिया बनता हुआ भारत की दिशा और दशा कब पटरी पर आएगी? क्या जिम्मेदार बड़ी घटना का इंतजार कर रहे हैं? जिस तरह से राजधानी लखनऊ को जोड़ने वाला पुल आज खुद कमजोर होने की बात कर रहा है, हर साल एक से दो बार इस पुल का मरम्मत कार्य होता है और जुगाड़ के सहारे चल रहा है। आखिरकार जिम्मेदार कब जागेंगे और इस पुल का कब बेड़ा पार होगा? गोंडा से भूपेंद्र तिवारी की रिपोर्ट।
बिल्कुल, इसके हेतु ये पुल चूँकि पहले भी मैं बता चुका हूँ कि ये अपनी आयु पूर्ण कर चुका है और इसको बनाने के लिए इस पर नए प्रस्ताव को पहले पूर्व में प्रेषित किया भी गया था, लेकिन तब तक ये राष्ट्रीय राजमार्ग तीन सौ तीस बी घोषित किया जा चुका था, जिसकी वजह से राज्य सरकार ने इस पर किसी भी कार्य में जो है धनावंटन में असमर्थता व्यक्त की थी। और चूँकि यह अब ये मार्ग पूरी तरह केंद्र में है, तो इस पर जो भी जो कार्य भविष्य में किया जाएगा वो केंद्र द्वारा ही किया जाएगा। तो इस वजह से इसका जो प्रस्ताव है वो प्रेषित किया जा रहा है। बहुत जल्दी इसको हस्तांतरित कर दिया जाएगा और हस्तांतरित करने के बाद में इसकी डी पी आर राष्ट्रीय राजमार्ग विंग द्वारा बनाई जा चुकी है, जिसे आगे ये चल के ये फोर लेन पुल में परिवर्तित कर दिया जाएगा।